अत्यंत सावधानी पूर्वक आज का दिन व्यतीत करनी की गणिश्ची सलाह देते हैं, सर्दी, कफ और बुखार की कारण स्वास्थ खराब होगा, मानसिका स्वास्थता का नुभव होगा, धार्मेक और सामाजिक कार्यों की पीछे अधिक धन खर्च होगा, आज गलत जगह पूजी निवेश ना हो, इसका ध्यान रखें, व्रशब, गणेश्ची की पूरी क्रपा आज आप पर बनी रहेगी, परिवार में सुख शांती बनी रहेगी, कुटुम्ब और मित्रों के साथ आनंद के पल बिताएंगे, आपकी आय और व्यापार धंदे में व्रधी होग व्यापारियों द्वारा काम की कदर होगी, जिससे आप अधिक प्रोथ साहित होंगे कर्क, गणेशी कहते हैं कि आज का दिन आप धर्म ध्यान और देव दर्शन में अधिक समय देंगे, किसी तीर्थ इस्थान पर जाने का प्रसंग बनेगा, शारिरिक और मानसिक रूप से प्रफुल लित रहेंगे भाग्य व्रद्धी के अफसर मिलेंगे, बाहर खाने पीने से बचें, इस देव का नामस्मरण, अध्यात्मिक विचार और अध्यान चिंता कम करके सही मार्ग दिखाएंगे कन्या, गणेशी की क्रपा से आपका आज का दिन अनुकूलता से परिपूर्ण होगा, जीवन साथी के साथ आपन दिकटता की छण का आनंद उठा सकेंगे तुला, घर में शांती और आनंद का वातवरण रहेगा, सुखदायक घटनाय घटेंगी, कार्य में यश और सफलता मिलेगी, स्वास्थ बना रहेगा व्रश्चिक, स्वास्थ की संबंध में थोड़ी शिकायत रहेगी, संतानों की समस्या आपको चिंतित करेगी, मानहानी होने की संभाव ना है, संभव हो तो यात्रा या प्रवास से बचे धनो, तन्मन में स्फूर्ती का भाव रहेगा, अनिद्रा और समय पर भोजनना मिलने से स्वाभाव में चिर्चड़ा पनाएगा, महत्वपूर्ण दस्तावेज न बनानी की गडिशी सलाह देती है मकर, दैनेक कार्यों में अनुकूल परिस्थिती निर्मित होने पर राहत महसूस करेंगे, प्रतिश परधियों के समकक्ष सफलता मिलेगी, नए कार्य के लिए अनुकूल दिन है कुम्ब, वाणी पर संयम रखेंगे तो आज बहुत सी समस्याओं में से बच जाएंगे, ऐसा गडिश जी का कहना है वादविबाद में गहरे ना उत्रें, विद्यार्तियों को विद्याप्राप्ती में बाधा आईगी, आर्थिखानी की भी संभावना है मीर, आज का दिन आनंद और उत्साह से परिपूर्ण रहेगा, घर में किसी मांगलिक प्रसंग का आयुजन होगा, नए कारे का आरंभ करने के लिए शुब दिन है उनके साथ बाहर भूजन करने या घूमने जाने का अफसर आएगा, प्रवास या यात्रा की संभावना है